नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों आज पहले बता देता हूं, रात के 12 बजे 12 बजे का अपडेट दूंगा मैं कहां पे, टेलीग्राम चैनल पे, जो कल के मार्केट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्योंकि होता क्या है, बहुत सारे लोग जॉब करते हैं, बहुत सारी चीज़ें उनको अपडेट पता नहीं होती, न्यूज़ पता नहीं होती है, तो इसीलिए हम लोग टेलीग्राम पे सारी न्यूज़ और देखिएगा जितने भी वीडियो होते हैं वो पोस्ट करते हैं, ताकि आप उन्हें देखकर आप एक अंदाज़ा लगा लो। 15-20 मिनट आप अपने चैनल को दे दो और उसके बाद आप अंदाज़ा लग जाएगा कि क्या निगेटिव अपडेट इंपैक्ट आना है, क्या पॉजिटिव आना है। इसके अलावा कहां से मार्केट उठेगा गिरेगा ये भी बताया जाता है। तो आप देख सकते हैं बारह बज के छब्बीस मिनट पे चेकआउट करिएगा, सीधा आप देखिएगा मार्केट क्या था, ओवरसोल्ड था, अप ट्रेंड बताया गया था, एनी टाइम पॉसिबल, और चुपचाप 20 मिनट में देखिएगा 140 पॉइंट का अप ट्रेंड देखने को मिला। तो ये सब चीजें लर्निंग से आती हैं। अगर लर्निंग करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले तो देखिएगा आज देखिए यूएस मार्केट के लिए बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़ा दिन है यूएस मार्केट के लिए, और यूएस मार्केट का रिएक्शन डिपेंड करेगा कि हमारा रिएक्शन कैसा होगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि फॉरेक्स इंडिया के कम होंगे इस हफ्ते भी, क्योंकि यहां पे आराम से इस चीज को होल्ड कर रहा है क्या, डॉलर इंडेक्स 110 प्लस 111 की तरफ बढ़ रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि ये 20 साल का तो बिल्कुल रिकॉर्ड टूट ही चुका है। अब धीरे धीरे ये चीजें जो सिचुएशनल बढ़ती जा रही हैं, इसीलिए कह रहे हैं कि मार्केट में कॉशियस रहिए और डे टू डे स्ट्रैटेजी बनाइए, क्योंकि अगर आप डे टू डे स्ट्रैटेजी नहीं बना रहे हैं तो आप फेल हो सकते हैं। और जब आप फेल होंगे तो जो आप 500 हज़ार रुपए का डेली प्रॉफिट कर लेते थे वो एक बार में आप 20,000 का लॉस ले लोगे, क्योंकि पोजिशनिंग में ऐसा ही होता है। अगले दिन सिनेरियो एकदम चेंज हो जाता है, गैप अप ओपनिंग हो गई, आपने पुट लेके बैठे थे, गैप डाउन ओपनिंग हो गई, आप कॉल लेके बैठे थे। तो द थिंग इज कि ये ऐसा हो क्यों रहा है, क्योंकि इतनी इंफॉर्मेशन, इतनी अपडेट है। कुछ नहीं होगा तो चाइना ताइवान की तरफ से कोई न्यूज आ जाएगी, कुछ नहीं होगा तो फेड की तरफ से आ जाएगी, कुछ नहीं होगा तो अगर आप देखेंगे यूक्रेन की तरफ से आ जाएगी। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अपडेट के अकॉर्डिंग मार्केट सेंटिमेंटल रिएक्ट करता है। लेकिन अगर आप इंट्राडे करते हैं तो वहां पे क्लियरिटी रहती है और वहां पे टाइम फ्रेम 10 से 15 मिनट का होता है। तो आपको पता है कि 10 से 15 मिनट में मेरा ट्रेड पूरा हो जाएगा और वहां पे आप डेली प्रॉफिट बना सकते हो। तो 110 हो जाना आपको पता है बहुत ही खराब बात है, क्योंकि इंडियन के फॉरेक्स तो कम होंगे, लेकिन छोटी कंट्रियों के तो कोलैप्स होंगे, क्योंकि उनके पास पैसा है नहीं और डॉलर इंडेक्स जिस तरीके से बढ़ रहा है उस तरीके से महंगाई और बढ़ जाएगी, और जिससे देखिएगा डेप्ट को चुकाने में दिक्कत होगी जो छोटी कंट्री है जो इतनी मजबूत नहीं है फॉरेक्स में।
उसके बाद देखिएगा आपको इंडिकेशन देखने को मिलेगा, जो अपडेट मैं देने जा रहा हूं, मैं आपको पहले अपडेट दे देता हूं कि आज एक बहुत बड़ा अपडेट आना है। जी बिजनेस सोर्स है, आप चेकआउट कर लीजिएगा, बहुत बड़ा अपडेट आना है। और इसमें चेकआउट करनी है तीन चीजें कि फेड इन्फ्लेशन को लेकर क्या बोलता है, पहली चीज जीडीपी को लेकर क्या बोलता है, दूसरी चीज, तीसरी चीज वो रेट हाइक करेगा तो कितने टारगेट के लिए जा रहा है, क्या वो 4.5 के लिए जा रहा है। It is not at all bearable by the US economy. अगर ऐसा रेट हाइक होता है तो वहां मंदी आ ही जाएगी। और 2008 में भी कुछ ऐसा ही हुआ था, तो 2008 में आप देख लीजिएगा stock market कितना कॉशियस हुआ था कि चीजों को लेकर। तो इसलिए यहाँ पे सारी क्लियरिटी को आपको चेकआउट करना होता है कि यहाँ पे कौन सी अपडेट कब इंपैक्ट करेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे the two day federal meeting of the US on Tuesday September 2029 committee headed by Jerome Powell to announce 75 BPS rate hike on Wednesday, with many economists not ruling out 100% BPS increase. अब पहला सस्पेंस इसमें ये होगा कि 20% लोग बोल रहे हैं कि 100 बीपीएस का हो सकता है रेट हाइक, और 75 बीपीएस बोल रहे हैं कि मतलब बाकी के लोग बोल रहे हैं कि 75 बीपीएस हो सकता है। 75 बीपीएस ये ही होता है और एज सच कोई निगेटिव कमेंट्री नहीं आती है, लाइक कोई बहुत ही ज़्यादा ऐसी कमेंट्री नहीं आती जो कैपिटल मार्केट के लिए ख़राब है, तो मार्केट न्यूट्रल टू पॉजिटिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? न्यूट्रल टू पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन अगर ये अनएक्सपेक्टेड चीज़ आ गई तो मार्केट कॉशियस हो जाएगा। अब इसमें सबसे बड़ी बात है 75 बीपीएस के साथ कमेंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बता रहा हूं, पूरी बात सुनिए, कमेंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो कहते हैं नहीं नहीं इससे काम नहीं चलेगा, 75 बीपीएस फिर से होना है, नहीं नहीं इससे काम नहीं चलेगा, अभी तो हमें टारगेट कोई बनाया ही नहीं है, बहुत हमें हमें मल्टीपल रेट हाई करने हैं ताकि बिल्कुल इकॉनमी और प्राइस बिल्कुल डिमांड खत्म हो जाए, तब ये कमेंट्री खराब हो जाएगी, तब भी मार्केट में देखिएगा एक्शन देखने को मिलेगा आपको निगेटिव साइड में। तो अगर केवल 75 बीपीएस हो जाता है जिसको प्राइसिंग कर लिया है मार्केट ने, और अगर आप देखेंगे उसके बाद कोई ऐसा बहुत ही बड़ी कंसर्निंग अपडेट नहीं आती है, तो आप समझ सकते हैं कि आप न्यूट्रल टू पॉजिटिव यहाँ पे मार्केट हो जाएगा DOW JONES. और ये अनाउंसमेंट देखने को मिलेगा 12 बजे के आसपास, 12 बजे सुबह, 12 A M in India time. तो आप समझ सकते हैं अनाउंसमेंट हो सकता है, लेकिन उस समय ना वीडियो होगा कोई, तो वहां पे मैं टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके ज्वाइन करिएगा। और ये पूरी कमेंट्री करनी है कि 8.3% तो हो ही चुका है सीपीआई इन्फ्लेशन, अब क्या क्या ऐसा तो नहीं है कि फेस्टिव सीजन शुरू हो जाएगा अमेरिका में भी तो उससे कोई डिमांड पे ज़्यादा असर पड़ जाए और इन्फ्लेशन बढ़ा ही रहे। ये सारी चीज़ें आपको देखनी है, क्योंकि सब कुछ क्या है अनाउंसमेंट, सब कुछ क्या है क्लियरिटी ऑफ वर्ड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैक्सिमम टाइम ये माना जा रहा है 75 बीपीएस इंटरेस्ट रेट हाइक हो सकता है, लेकिन जिस इसको मार्केट ने प्राइसिंग कर लिया है, बस ऐसा कोई निगेटिव अपडेट ना आए। साथ ही साथ आपको इंडिकेशन कैसे मिलेंगे कि बाजार में मोमेंटम कब आ रहा है, सबसे पहले देखिएगा, देखिएगा रात को US 30 10 year 2 year bond yield, इसमें अचानक से चेंजेस आना शुरू हो जाएंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि ये पॉजिटिव साइड में जा रहा है मार्केट के कि निगेटिव। अगर देखिएगा ये बढ़ने लगते हैं तो ये मार्केट के लिए अच्छा नहीं है, तो stock market गिरेगा, और ये घटने लगते हैं तो ये अच्छी बात है, तो stock market आपको कल जंप करता हुआ देखने को मिलेगा। फिर अगर आप कहेंगे देखिएगा डॉलर इंडेक्स, तो अगर इसमें एक डॉलर कम हो जाता है तो ये मार्केट के लिए अच्छी न्यूज़ होगी, और ये नहीं कम होता और इतना ही भी बना रहता है तब भी निगेटिव है, और इससे ज़्यादा हो जाता है तब भी निगेटिव है। तो फोकस करिएगा, मैं सारे अपडेट आपको टाइम पे देता रहूँगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.